Hey guys how are you all welcome back to my channel तो आज मैं आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर कर रही हूँ olivia Herbal bleach का। तो बहुत सारे लोग हैं गाइस जो बहुत ज़्यादा डरते हैं bleach करने से कि कहीं हमारी स्किन पर ये कोई इफ़ेक्ट ना डाल दे मतलब कोई बैड इफ़ेक्ट ना डाल दे। तो आज मैं जिस bleach का आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करना चाहती हूँ वो है ओलिविया। इसके अलावा भी मार्केट में आपको बहुत सारे ब्लीचेज़ मिल जाते हैं। एंड अगर मैं बात करूँ तो गाइज़ कहीं ना कहीं इनमें कुछ ना कुछ इस तरीके के इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो थोड़ा बहुत जो है हमारी स्किन को हार्म पहुंचाते हैं। एंड जब भी मैं bleach करती हूँ तो मेरे साथ ये होता है कि उसको अप्लाई करने के बाद में मुझे एक जलन सी मतलब फील होने लगती है। मैंने फेम की bleach यूज़ की थी, उसके बाद में मेरी स्किन पर जो है बहुत ज़्यादा जलन वगैरह होने लगी। तो उसके बाद मैंने डर की वजह से उसको दोबारा अप्लाई ही नहीं किया। उसके बाद मैंने olivia bleach का देखा और गाइज़ लिटरली ये बहुत ही बेस्ट bleach है, जो कि आपको हो भी जाता है कि हाँ हमने bleach की है और इतना ज़्यादा मतलब डर भी नहीं रहता कि कुछ ये हार्मफुल इफ़ेक्ट हमारी स्किन पर दिखाएगी, क्योंकि आप देख सकते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स यहाँ पर मेंशन किए हैं, जिसमें है हल्दी, चंदन, एलोवेरा एंड नींबू। तो ये ओलिविया जो है ये Herbal bleach है। सारे ही इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं गाइज वो हर्बल हैं। ये मैं आपको फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल इसका प्राइस बता देती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं गाइज़ इसका प्राइस फोर्टी फाइव रुपीज़ मेंशन किया है। तो ये फोर्टी फाइव रुपीज़ का एक पैक है गाइज़ फॉर sensitive skin. तो जिन भी लोगों की स्किन सेंसिटिव है या आप फ़र्स्ट टाइम bleach कर रहे हैं तो आपको हमेशा से जो है olivia Herbal bleach से ही bleach करनी चाहिए फ़र्स्ट टाइम ब्लीचिंग करने वालों के लिए गाइज़, क्योंकि नहीं पता चलता जो लोग फ़र्स्ट टाइम कर रहे हैं कि पता नहीं हमारी स्किन कैसी है या ये किस तरीके से हमारी स्किन पर रिएक्ट करेगी। तो आप ओलिविया से ट्राई कर सकते हैं। और इसको भी ट्राई करने से पहले मैं हमेशा सजेस्ट करूँगी एक पैच टेस्ट ज़रूर से कीजिएगा, जिससे कि आपको पता चल जाए कि ये आपकी स्किन के लिए हार्मफुल तो नहीं है। इसमें कोई भी ऐसा इंग्रेडिएंट नहीं है गाइज जो कि आपकी स्किन को नुकसान पहुंचाए। तो बहुत ही माइल्ड सी bleach है ये। इसमें चंदन का यूज़ हुआ है, लेमन का यूज़ हुआ है एंड हल्दी का यूज़ हुआ है, एलोवेरा का यूज़ हुआ है। तो चारों ही इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो बहुत अच्छे होते हैं हमारी स्किन के लिए गाइज। तो ये इस तरीके से एक इसमें ये टब निकलता है जिसमें है हमारी bleach क्रीम, साथ में ये है एक छोटू सी बॉटल जिसमें है हमारा एक्टिवेटर, और इसके साथ में आपको मिलता है एक ये इसका स्पैटुला, साथ ही ये भी आपको मिलता है जिससे पढ़ के आप इसमें देख सकते हैं कि आपको इसे किस तरीके से बनाना है, किस तरीके से नहीं बनाना है। तो आपको जब ये यूज़ करनी है गाइज़, इसको एक बार में ही यूज़ कर लेना है। कोई भी मतलब ऐसा ना करें कि आप इसे बना करके रख दें और सोचें कि मैं इसे जो है एक घंटे बाद यूज़ कर लूँगी या दो घंटे बाद यूज़ कर लूँगी, तो ऐसा नहीं है। एक्टिवेटर मिक्स करने के बाद में गाइज़ ये आपको अंडर इन वन मिनट, आपको एक मिनट के अंदर ही इसको आपके फेस पर अप्लाई करना होता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता कि आप प्रोडक्ट बना करके रख दें।
एंड इससे पहले जब आप इसको बना करके लगाने वाले होंगे, उससे पहले एक पैच टेस्ट ज़रूर से लेना होता है कि आप इसे अपने कान के पीछे या फिर अपने जो है हैंड्स पर भी लगा के देख सकते हैं, पर कान के पीछे की जो स्किन होती है वो बहुत सेंसिटिव होती है तो अगर इसका थोड़ा बहुत भी गलत इफ़ेक्ट होगा आपकी स्किन पर तो वो आपको वहाँ से पता चल जाएगा और उसके बाद आप इसे अप्लाई बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और हमेशा अपनी आईज़ से इसको बचा करके करना होता है कि आईज़ में बिल्कुल भी नहीं लगनी चाहिए गाइज़ आफ्टर ऑल bleach तो bleach ही है। तो हमेशा अपने आईज़ वगैरह को अच्छे से मतलब इससे दूरी बना करके उतने एरिया को बिल्कुल छोड़ करके ही आपको अप्लाई करना है। आपके हेयर्स पर ये नहीं लगनी चाहिए। तो आपकी आईब्रोज़ हुई एंड जो आपकी हेयर लाइन है आपके सर की तो वहाँ पर आप अपना वैसलीन का यूज़ कर सकते हैं। आप वैसलीन अप्लाई कीजिएगा तो बिल्कुल भी इसका असर नहीं होगा आपकी आईब्रोज़ पर एंड आपकी हेयर लाइन के हेयर्स पर। तो इस तरीके से आप bleach को जो है यूज़ कर सकते हैं। तो ये अप्लाई करने के बाद गाइज़ अच्छे से आपकी स्किन को जो है एकदम से एक अच्छा क्लीन लुक देती है। आपके जो फेशियल हेयर्स होते हैं उनको आपकी स्किन कलर में कर देती है, जिससे कि आपके फेशियल हेयर्स जो हैं वो दिखाई बिल्कुल भी नहीं देते हैं। एंड धीरे धीरे जो आपकी स्किन जो है वो ग्लो करती है, आपके स्किन टोन को भी इम्प्रूव करती है। तो इसलिए bleach करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ठीक होता है अच्छा होता है मतलब हमें करनी चाहिए। तो ये करनी होती है गाइज़ आफ्टर फिफ्टीन डेज़ बोलते हैं, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि अगर हो सके तो आप इसको जो है ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डेज़ बाद ही अप्लाई करें। हर फिफ्टीन डेज़ में करने पर कहीं ना कहीं ये ब्लीचेज़ हैं, थोड़ा बहुत नुकसान करती ही हैं। स्किन जो है वो धीरे धीरे जो है उसका टेक्सचर कहीं हमारा ख़राब ना होने लगे। हालाँकि olivia bleach में ऐसा कुछ भी नहीं है, बोलते हैं कि ये टोटली Herbal Bleach है, बट फिर भी मैं सजेस्ट करूँगी कि आफ्टर ट्वेंटी फाइव डेज़ बाद ही आप इसे अप्लाई कीजिएगा दोबारा से। उससे पहले हर फिफ्टीन डेज़ में आपको bleach करने की ज़रूरत नहीं है। और भी बहुत सारे तरीके हैं, फेस पैक वगैरह से भी आप अपने स्किन टोन को इम्प्रूव कर सकते हैं, अपनी स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो और भी चीज़ें आप यूज़ कीजिए। साथ ही साथ अपने अच्छे खाने पीने पर भी ध्यान देंगे तो उसका भी असर गाइज हमारी स्किन पर दिखाई देता है। अच्छा खाएंगे पिएंगे तो उसका ग्लो डेफिनेटली आपकी स्किन पर आ जाता है। तो I hope guys कि मेरा ये जो रिव्यू है ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा, हेल्पफुल रहा है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thank you guys, bye bye.